हेलो स्टूडेंट्स, मैं शशांक आपका स्वागत करता हूं Law Prep Judiciary में। और आज हम आपके साथ हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज लेकर जिसका नाम है Mini Master Class Series। इस सीरीज के माध्यम से हम आपके judiciary और एपीओ में आने वाले जितने भी माइनर एक्ट्स हैं उनको हम detail में डिस्कस करेंगे और आपकी सीट जो है judiciary में पक्की करवाएंगे। और आज इस सीरीज में मैं आपके लिए लेकर आया हूं pocso act. pocso act जो कि 2012 में आया था। pocso act की बात करें तो इसका फुल फॉर्म है protection of childrens from sexual offences. हम सभी लोग जानते हैं कि इंडिया जो है वो एक पुरुष प्रधान देश है और इसमें खासकर महिला और बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा अलग-अलग कानून नहीं हैं। आईपीसी, सीआरपीसी में बहुत सारे ऐसे प्रावधान हैं जहां पर हमने महिलाओं की सुरक्षा के बारे में बात की है, परंतु विशेष रूप से बच्चों के बारे में हमारे पास 2012 से पहले कोई विशेष अधिनियम या एक्ट जो है नहीं था। तो उसको ही पूरी तरीके से परिपक्व करने के लिए हम लोग pocso 2012 में लेकर आए। इससे पहले कि अगर हम बात करें तो pocso act को लाने से पहले बहुत सारे ऐसे आंकड़े भी हैं जो हमें समझने होते हैं। एनसीबीसी की रिपोर्ट से हम लोगों को पता चलता है कि 1992 से लेकर 2012 तक बहुत सारे ऐसे मामले थे जो खासकर सेक्सुअल ऑफेंसेस से रिलेटेड थे, और वो भी किससे, बच्चों से रिलेटेड। तो इसीलिए हम लोगों को एक बहुत ही स्पेशल एक्ट की ज़रूरत थी जो कि हमारी सरकार 2012 में लेकर आई। तो चलिए समझते हैं इस pocso act के बारे में। तो इस pocso act की अगर बात करें तो इसको president assent कब मिला था, तो आपका आंसर आता है 19 जून 2012। और इसको इन्फोर्स कब किया गया था, तो इस बात को भी ध्यान रखेंगे कि इसकी enforcement डेट जो है वो है चिल्ड्रंस डे। तो चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है आपका 14 नवंबर, और 2012 में ये इन्फोर्स हुआ था, तो इसकी enforcement डेट है 14 नवंबर 2012। और इसके बाद इसमें एक amendment भी हुआ है 2019 में, जिसकी डेट थी 16 अगस्त। और इसी वजह से 2019 के बाद ये ज़्यादातर हर judiciary, हर एपीयू के एग्जाम में एक स्पेशल माइनर एक्ट बन गया। अगर हम pocso act की बात करते हैं तो ये एक स्पेशल एक्ट है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक्ट जहां जहां पे लागू होता है तो वहां पे आईपीसी या सीआरपीसी के जो प्रावधान हैं उनको ये ओवरराइड कर देता है। अगर इस पूरे pocso act की बात करें तो इसमें कितने chapters हैं और कितने sections हैं उनको भी समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो अगर मैं आपसे बात करता हूँ टोटल chapters की अगर बात करें तो यहाँ पे 9 chapters हैं, और टोटल sections की अगर बात करते हैं तो इसमें 46 टोटल sections हैं, जो कि आज हम लोग तो पूरी detail में देखेंगे ही देखेंगे, और इसके साथ साथ सेक्शन 2 को भी हम लोग समझेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो pocso act को लाने के जो objective थे वो क्या थे, तो pocso act की अगर बात की जाए तो इसका सबसे बड़ा objective जो था, सबसे बड़ा उद्देश्य जो था वो था बच्चों का संरक्षण, और मतलब कह दूं तो प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रंस। किससे प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रंस, किससे? From sexual offences, from सेक्सुअल ऑफेंसेस। अब ये सेक्सुअल ऑफेंसेस की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें आपके सेक्सुअल असॉल्ट आ जाता है, सेक्सुअल हरासमेंट आ जाता है और इसमें खासकर पोर्नोग्राफी जो है वो भी इसमें शामिल हो जाती है। तो ये तीन विशेष रूप से आपके वो ऑफेंसेस हैं जो pocso act में बहुत अच्छे से कवर किए गए हैं। इसके बाद इसका दूसरा objective जो है वो है आपका एक स्पेशल कोर्ट बनाना, जिससे कि बहुत तेज़ी से बहुत स्पीडी ट्रायल हो सके और बच्चों को सेंट्रिक, मतलब आप कह सकते हैं चाइल्ड सेंट्रिक अप्रोच से ही आप कोर्ट पूरी तरीके से काम करें। तो ये जो स्पेशल कोर्ट होगा ये चाइल्ड सेंट्रिक अप्रोच रखेगा और इसके साथ साथ बच्चों से संबंधित जितने भी मामले होंगे उनको स्पीडी ट्रायल होते हुए इसका पूरा का पूरा मामला जो है पूरा किया जाएगा। इसके बाद इस ऑब्जेक्ट, इस pocso act का तीसरा objective क्या है, वो है प्रॉपर डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड, जिससे कि जिसमें आपका फिजिकल डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट, ये दोनों ही डेवलपमेंट आपके आते हैं और सोशल डेवलपमेंट भी इसमें इंक्लूडेड है। मतलब इस pocso act के माध्यम से हम चाहते हैं कि जो बच्चा, जो भी विक्टिम है, वो किसी भी तरीके के परेशानी से गुजर रहा है तो उसको उस उससे दूर किया जाए और समाज में उसे एक अच्छी स्थिति में लाया जा सके, ये इसका उद्देश्य था। और लास्ट में अगर बात करें तो बच्चे की जो प्रिवेसी है और जो कॉन्फिडेंशियलिटी है उसको मेंटेन करना है। मतलब हमें ये देखना है कि जो हमारे इंडिया के जो सबसे वर्नरेबल सेक्शन है, जो कि चाइल्ड है, जो कि बालक है, वो किसी भी तरीके से उसकी जो कह सकते हैं ना बालकपन है वो, या कह सकते हैं चाइल्डनेस जो है वो किसी भी तरीके से हैम्पर ना हो, तो उसकी प्राइवेसी और उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी ये एक बहुत ही अहम objective है इस पूरे pocso act का, जिससे कि उसकी आप कह सकते हैं प्राइवेसी को संरक्षित किया जा सकता है। चलिए आगे देखते हैं कि इसमें जो आपके अलग-अलग chapters हैं वो कहाँ से कहाँ तक हैं, क्योंकि प्री के एग्जामिनेशन में pocso act से डायरेक्ट ये क्वेश्चंस आ जाते हैं कि बताइए चैप्टर वन जो है वो किससे डील करता है, चैप्टर टू जो है वो किससे डील करता है। तो अगर आपसे बात की जाए तो बहुत आसानी से आप समझ पाएंगे कि चैप्टर वन जो है वो खासकर प्रिलिमिनरी के बारे में बात करता है। मतलब यहाँ पे सेक्शन वन और सेक्शन टू जो है, खासकर सेक्शन टू जो कि डेफिनेशन पर बेस्ड है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि ये एक ऐसा स्पेशल एक्ट है जिसने बहुत सारी डेफिनेशंस को डिफाइन किया है, जिससे कि बहुत आसान हो जाता है इस तरीके के आपके सेक्सुअल ऑफेंसेस को समझना और उन पर अपने जजमेंट्स देना। चैप्टर नंबर टू जो है वो अलग-अलग सेक्सुअल ऑफेंसेस जो कि चिल्ड्रंस के अगेंस्ट होते हैं, जो बच्चों के अगेंस्ट होते हैं, उनको पूरी तरीके से परिभाषित कर उनकी पनिशमेंट को भी बताता है। मतलब कहने का ये है कि इनको सिर्फ और सिर्फ डिफाइन नहीं करता बल्कि इनकी पनिशमेंट को भी डिफाइन करता है। और चैप्टर नंबर टू तो sexual offences against childrens. Chapter number three में use of child for pornographic है और इसका जो रेंज है वो आप लोगों को ध्यान रखना है कि थर्टीन से सेक्शन नंबर 13 से लेके 15 तक किसके बारे में लिखा हुआ है कि बच्चा जो कि पोर्नोग्राफिक पर्पसेस के लिए यूज हो रहा है तो उसके साथ क्या-क्या नहीं होना चाहिए, अगर ऐसा कोई करता है तो पनिशमेंट क्या मिलनी चाहिए, वो सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। इसके बाद चैप्टर नंबर 4 की अगर बात करते हैं तो ये 16 से 18 के बीच में है और ये खासकर अबेटमेंट और अटेम्प्ट की बात करता है, जो चाइल्ड को ज़बरदस्ती आप कह सकते हैं उत्प्रेषण जो है वो कराया जा रहा है या किसी तरीके का अटेम्प्ट किया गया है सेक्सुअल ऑफेंस करने के लिए किसी बच्चे के अगेंस्ट, तो इन सारी चीज़ों को परिभाषित और उसके दंड को कहाँ पे लिखा हुआ है, चैप्टर नंबर 4 में लिखा हुआ है। इसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण आपके चैप्टर हैं जो कि प्री के लिए हैं वो है आपके चैप्टर 5, चैप्टर 6 और चैप्टर 7। चैप्टर 5 जो है वो बात करता है कि क्या प्रोसीजर होना चाहिए किसी भी केस को रिपोर्ट करने के लिए, मतलब क्या प्रोसीजर होना चाहिए कि अगर किसी बच्चे के साथ किसी तरीके का सेक्सुअल ऑफेंस हुआ है तो कैसे उसको रिपोर्ट करना है, मजिस्ट्रेट को करना है या फिर लोकल पुलिस को करना है या फिर किसी स्पेशल रीजन स्पेशल आपके यूनिट को करना है। तो ये सारे प्रावधान जो हैं वो आपके 19 से लेकर 23 तक पूरा डिटेल में एक्सप्लेन्ड है और इसीलिए ये बहुत ही खास एक्ट भी है। इसके बाद चैप्टर नंबर 6 जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो बात करता है आपका procedure for recording of statement. Recording of statement की जब बात करते हैं तो हम सभी लोग जानते हैं जब भी ट्रायल होता है, जब भी केसेस होते हैं तो उसमें रिकॉर्डिंग ऑफ स्टेटमेंट एक बहुत ही अहम प्रक्रिया होती है और जो कि pocso act में 24 से 27 के बीच में लिखी हुई है। इसमें खासकर इस बात को ध्यान रखा गया है कि ये जो पूरी की पूरी जो प्रोसीजर होगा, प्रक्रिया होगी, इसको चाइल्ड सेंट्रिक रखा जाए, मतलब बच्चे को ध्यान में रखते हुए कर रखा जाए। और इसीलिए यहाँ पे आप देखेंगे कि पेरेंट्स जो हैं उनकी उपलब्धि और उनकी अवेलेबिलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा ध्यान में रखी जाती है, चाहे वो मेडिकल टेस्ट हो, चाहे वो किसी तरीके का एग्जामिनेशन हो, चाहे वो किसी तरीके का रिकॉर्डिंग ऑफ स्टेटमेंट हो, उन सब में जो आपके बच्चे के जो माता पिता हैं, जो गार्जियन हैं, वो उसके साथ रहते हैं। इसके साथ साथ इस पूरी ट्रायल को खत्म करने के लिए चैप्टर 7 में जो कि 28 से 32 के बीच में है, स्पेशल कोर्ट के एस्टेब्लिशमेंट, उनकी पावर्स, उनको कैसे बनाना है, अगर स्पेशल कोर्ट नहीं है तो कौन स्पेशल कोर्ट के तरीके से काम करेगा, वो सारा प्रावधान आपका चैप्टर नंबर 7 में दिया गया है। और चैप्टर 8 जो है वो बात करता है आपका 33 से 38 के बीच में, जिसमें उसी स्पेशल कोर्ट के प्रोसीजर और पावर्स के बारे में लिखा है। इसके अलावा एक चैप्टर नंबर आपका 9 भी है जो कि बात करता है मिसलेनियस की, और मिसलेनियस में अगर बात की जाए तो ये 38 से लेकर 46 तक ये पूरा सेक्शन आपका आता है और इसमें खासकर मिसलेनियस दिया गया है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अब हम लोग समझते हैं कि जो सेक्शन नंबर आपका 1 है और 2 है वो क्या है। तो सेक्शन नंबर 1 में कुछ खास नहीं, बस आपको उसके एक्सटेंट के बारे में लिखा है कि भाई ये कहाँ कहाँ पे लागू है, तो ये पूरे भारत देश में लागू है, इस बात को ध्यान रखेंगे।
अब सेक्शन नंबर टू की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें बहुत सारी परिभाषाएं हैं, परंतु सारी परिभाषाएं आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं हैं, सारी डेफिनेशंस आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं हैं। कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस जो कि आपको पता होनी चाहिए वो मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। तो सेक्शन नंबर टू जो कि चैप्टर नंबर वन में आता है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन जो है वो है आपकी चाइल्ड की। चाइल्ड की डेफिनेशन जो है वो टू डी में दी गई है और ये कहा गया है any person below age of 18 years। मतलब यहाँ पे एनी पर्सन लिखने का मतलब ये है कि ये जो pocso act है ये आपका जनरल न्यूट्रल हो जाता है। यहाँ पे महिला या यहाँ पे अगर कोई आ, कह सकते हैं फीमेल चाइल्ड है या मेल चाइल्ड है, फर्क नहीं पड़ता, कोई भी चाइल्ड हो अगर 18 वर्ष से कम है तो उसको चाइल्ड की कैटेगरी में रखा जाएगा और उसके साथ अगर किसी तरीके का सेक्सुअल ऑफेंस होता है तो फिर इस बात को ध्यान रखा जाएगा कि उस पर pocso ही चलाया जाए। इसके बाद आता है section number two, section number two में आपका टू डी ए, जो कि टू डी ए जो कि 2019 के amendment से आया है, जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी के बारे में बात करता है। चाइल्ड पोर्नोग्राफी में अगर इसकी परिभाषा, इसकी डेफिनेशन देखी जाए तो visual depiction of sexual explicit, मतलब सेक्सुअली एक्सप्लिसिट या अलग से एक तरीके का विजुअल डिपिक्शन की बात की जा रही है या एक तरीके के कंडक्ट की बात कर, कर की जा रही है जो कि खासकर सेक्सुअल एक्ट को प्रभावित करता है, चाहे वो किसी तरीके की फोटो खींची गई हो, चाहे वीडियो बनाया गया हो, किसी तरीके के डिजिटल मीडिया का इस्तेमाल किया गया हो, वो सब अगर इसमें चाइल्ड इन्वॉल्व है जो कि 18 वर्ष से कम है तो उसे चाइल्ड पोर्नोग्राफी में लाया गया। इसके बाद आता है आपका डोमेस्टिक रिलेशनशिप, जो कि आपका टू ई में दिया गया है, टू ई में डोमेस्टिक रिलेशनशिप। और डोमेस्टिक रिलेशनशिप में बिल्कुल वही डेफिनेशन दी गई है, कहा गया है, इसमें अलग से नहीं लिखा कुछ भी, बस ये लिखा गया है जो कि आपका सेक्शन नंबर टू में protection of womens from domestic violence act 2005 में जो परिभाषा, जो डेफिनेशन डोमेस्टिक रिलेशनशिप की है, वही डेफिनेशन आपकी टू ई में है। तो ये क्वेश्चन कभी कभी बन जाता है कि भाई जल्दी से बताइए कि टू ई में कौन से एक्ट के बारे में भी बात की गई है, तो ये आपका protection of womens from domestic violence act आता है। इसके बाद आपका टू एच जो है वो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस पर आता है। रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस के कौन-कौन से आपके धार्मिक संस्थान हैं उनके बारे में लिखा हुआ है। इसके बाद आपका स्पेशल कोर्ट के बारे में है। स्पेशल कोर्ट हमने देखा भी था कि ये आर्ट, सेक्शन नंबर 32 में भी है, पर आपका टू एल में भी आपका स्पेशल कोर्ट आता है। इसके बाद स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो है, जो टू एम में परिभाषित है, पूरी तरीके से तो नहीं, बट हाँ ये कह सकते हैं कि इसे लिखा हुआ है कि यस टू एम में उसका जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर होगा वो कहाँ पे, वो आगे लिखने, आगे उसमें बताया गया है। बस खास बात ये है कि इसका जो एक्सपीरियंस है वो आपका 10 वर्ष का एक्सपीरियंस होना ही होना चाहिए, जो कि सीआरपीसी से हमें पता चल जाता है। तो यहाँ पर अभी तक हम लोगों ने जो किया है वो सिर्फ और सिर्फ डेफिनेशन कर ली है। अब हम लोग देख लेते हैं वो सारे सेक्सुअल ऑफेंसेस जो कि इस पूरे pocso act में परिभाषित किए गए हैं या डिफाइन किए गए हैं और कौन-कौन से सेक्शन में डिफाइन किए गए हैं, आज हम लोग देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला जो है वो है पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, जो कि डेफिनेशन जो है इसकी वो दी गई है आपकी सेक्शन नंबर थ्री में। इसमें डेफिनेशन दी गई है और इसमें दिया गया है इसका पनिशमेंट। तो आप देखेंगे जो सेक्शन थ्री है, फाइव है, सेवन है, नाइन है, आपका इलेवन है, ये सब डेफिनेशन देते हैं अलग अलग ऑफेंसेस की। और जो आपके सेक्शन फोर है, सिक्स है, एट है, टेन है, ट्वेल्व है, ये आपके पनिशमेंट के बारे में बताते हैं। तो दूसरा है आपका एग्रीवेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, जिसकी डेफिनेशन जो है वो तो आपकी कहाँ पे लिखी है, सेक्शन नंबर सेक्शन नंबर फाइव में लिखी है। और पनिशमेंट जो है वो लिखा हुआ है आपका कहां पर, सेक्शन नंबर सिक्स में। सेक्सुअल असॉल्ट के बारे में डेफिनेशन दी गई है सेक्शन नंबर सेवन में और पनिशमेंट दिया गया है सेक्शन नंबर एट में। Sexual sexual aggravated sexual assault के बारे में डेफिनेशन नाइन में दी है और पनिशमेंट उसी का टेन में दिया गया है। और सेक्सुअल हरासमेंट की डेफिनेशन जो है वो आपकी दी गई है इलेवन में और पनिशमेंट दिया गया है सेक्शन नंबर ट्वेल्व में। तो अब आपको बहुत आसानी से इस फ्लो चार्ट से समझ में आ जाएगा कि एक डेफिनेशन फिर पनिशमेंट, फिर डेफिनेशन फिर पनिशमेंट, फिर डेफिनेशन फिर पनिशमेंट, फिर डेफिनेशन फिर पनिशमेंट, और जितने भी आपके इवन नंबर हैं वो सब आपके पनिशमेंट के हैं और जो भी ऑड नंबर हैं वो सब आपके डेफिनेशन के हैं। ये प्री के पर्सपेक्टिव से आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आज की जो हमारी सीरीज है, जो आज हमारा जो ये वीडियो है, उसमें एक खास बात ये है कि हम इसको आज यहीं तक कम रखेंगे और नेक्स्ट वीडियो हम लेकर आएंगे pocso के ही, जिसमें पार्ट टू उसको हम रखेंगे। अब ये करने का कारण क्या है मैं आप लोगों को बता दूं, क्योंकि ये पहली वीडियो है। इस वीडियो के माध्यम से हम चाहते हैं कि बच्चे का बिल्कुल भी टाइम बर्बाद ना हो, तो जिस भी सेक्शन को या जिस भी पार्ट को वो पढ़ना चाहता है सिर्फ उतने ही पार्ट को उतना ही टाइम दे और बाकी पार्ट को ना देखे, या देखना चाहे तो देख भी सकता है। तो अगर आप लोगों को इस तरीके की सीरीज चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, जिससे कि हम और भी अलग अलग जो माइनर एक्ट्स हैं उनकी सीरीज ज़रूर लेकर आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू.